नमस्कार दोस्तों, आज बताता हूँ एक ऐसे पौधे के बारे में जो आपके मेरे घर में सालों से लगा हुआ है, जिसका इस्तेमाल हम करते हैं एक ऑर्नामेंटल प्लांट की तरह। अब ऑर्नामेंटल प्लांट इसलिए क्योंकि सबसे कम केयर इसे ज़रूरी होती है, सबसे कम आपको इसका ध्यान रखना पड़ेगा और 12 महीने ये फूल देता है, इसीलिए इसका नाम भी पड़ गया है इंडिया में, भारत में Sadabahar. अब ये जो Sadabahar का पौधा है ये हमें किस किस तरीके से क्या क्या फ़ायदे देता है, इस बारे में बात करेंगे। अपनी वीडियो में मैं आपको एक चीज़ पे बहुत ज़्यादा जोर दे के बताता हूँ कि आखिरकार इन जड़ी बूटियों में ऐसा क्या है कि जिसकी वजह से हमको इतने फ़ायदे मिलते हैं। ऐसे ही आज Sadabahar के बारे में बताऊंगा। इसके अंदर आपको दो एक्टिव कंपाउंड मिलते हैं, एक होता है विनक्रिस्टिन और दूसरा होता है विनब्लास्टिन। ये दो ऐसे एक्टिव कंपाउंड हैं, यदि आपके बॉडी में ये रेगुलर जाते रहते हैं तो आपको बहुत फ़ायदे देते हैं। सबसे पहली बात, इन दोनों का जो आ, हमें बेनिफिट मिलते हैं वो ये है कि इसका एक सबसे बड़ा गुण है वो है एंटी कैंसर। ये विनक्रिस्टिन और ये विनब्लास्टिन यदि आपकी बॉडी में रेगुलर जा रहे हैं तो ये आपकी बॉडी में इस अनवांटेड ग्रोथ को कंट्रोल करने का काम करते हैं। इसका फूल मैंने आपको दिखाता हूँ, इसकी में पांच पंखुड़ियाँ होती हैं, पांच ही इसके फ़ायदे बताऊँगा। सबसे पहली पंखुड़ी के लिए सबसे पहला फ़ायदा, इसमें मिलने वाले ये एक्टिव बायो कंपाउंड आपको एक तो एंटी कैंसर प्रॉपर्टी की वजह से फ़ायदा देते हैं, फ्यूचर में होने वाली ऐसी किसी भी अनवांटेड ग्रोथ को ही रोक के रखते हैं। दूसरी बात, एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है आजकल ल्यूकीमिया, ये उसको कंट्रोल करने का काम करते हैं। तो इन दो एक्टिव कंपाउंड की वजह से पहला आपको ये दो फायदे मिल गए। दूसरी चीज़, इसका एक और ऐसा प्रयोग है जो आप में से कई लोग आज भी कर रहे होंगे। अब वो क्या है कि देखिए, जो ब्लड शुगर है वो आज बीमारी बहुत ज़्यादा कॉमन हो गई है, डायबिटिक पेशेंट बहुत तेज़ी से बढ़ रहे हैं। तो इसका प्रयोग करके भी आप अपने शरीर में ब्लड शुगर लेवल को मेंटेन कर सकते हैं। अब इसका प्रयोग किस तरीके से करना है, आप इसकी दो तीन पत्तियां तोड़ लीजिए, एक दो फूल ले लीजिए, ताज़े जैसे तोड़ेंगे हथेली में रखिए, उसे धीरे ताकत लगा के मसलिए, एक वो गोली का रूप ले लेगा। सुबह खाली पेट एक गोली को निगल लीजिए और आधे घंटे तक कुछ खाना नहीं है। इस तरीके से यदि आप इसकी गोली बनाकर भी खा लेंगे तो आप देखेंगे कि आपकी बॉडी में ये ब्लड शुगर लेवल को मेंटेन रखता है। तीसरा फ़ायदा, तीसरी पंखुड़ी, तीसरा फ़ायदा। अब क्या है कि इसमें सिर्फ ऐसा नहीं है कि एंटी कैंसर और आपका एंटी डायबिटिक है, साथ ही साथ ये आपकी हार्ट की हेल्थ के लिए बहुत अच्छा है। आपकी बॉडी में कोलेस्ट्रॉल बढ़ गया हो, हार्ट की फंक्शनिंग प्रॉपर नहीं हो रही हो, उस दशा में भी आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। और प्रयोग का तरीका बहुत साधारण है। जितने भी हृदय रोगी हैं वो अधिकतर लोग ऐसे होंगे जो अर्जुन की छाल के काढ़े का प्रयोग ज़रूर करते होंगे। तो आप लोग क्या कर सकते हो, जब भी आप कभी अर्जुन की छाल का काढ़ा बनाते हो उसमें तीन चार पत्तियां इस Sadabahar की भी डाल दीजिए। इस तरीके से यदि आप इसका प्रयोग करोगे तो देखोगे अर्जुन की छाल के साथ मिलकर ये बहुत फ़ायदा देता है। नहीं तो आप ऐसा भी कर सकते हो, इसका पंचांग ले लीजिए, उसका 10 से लेकर 20 एम एल की मात्रा में यदि उसके काढ़े का सेवन करेंगे तब भी आपको बराबर फ़ायदे देगा। और अब चौथी पंखुड़ी के लिए चौथा फ़ायदा, अब देखिए ऐसा है, मैंने आपको अभी पीछे कई वीडियो में बहुत डिटेल में बताया कि एंटीऑक्सीडेंट की हमारी बॉडी के लिए कितनी इंपॉर्टेंस है। हमारे शरीर में जो फ्री रेडिकल होते हैं, जो गाहे बगाहे हमें अनेक बीमारियों के चंगुल में फंसा सकते हैं, यदि आप प्रॉपर इंटेक रखते हैं एंटीऑक्सीडेंट का। और ये भी बताया था कि कॉस्मेटिक पूरी इंडस्ट्री जो है वो इसी एंटीऑक्सीडेंट पे टिकी हुई है। आप कोई भी कॉस्मेटिक ट्रीटमेंट लेंगे, शुरुआत होगी उसकी एंटीऑक्सीडेंट से। तो इसमें जो मिलने वाले एंटीऑक्सीडेंट हैं, यदि आप उसका रेगुलर इसका इस्तेमाल करते हैं तो इसमें मिलने वाले एंटीऑक्सीडेंट न सिर्फ आपके शरीर से फ्री रेडिकल को बाहर कर देंगे, ये ऐसा भी करेंगे कि आपको आने वाली बीमारियों से बचा कर भी रखेंगे। और पांचवी पंखुड़ी के लिए पांचवा फ़ायदा, अगर आप बिल्कुल पूरी तरीके से स्वस्थ भी हैं, ना आपको डायबिटीज़ है, ना आपका हार्ट भी अच्छा चल रहा है, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है, तब भी आप इसकी एक से दो पत्तियां नियमित रूप से खाएंगे तो आपकी इम्यूनिटी को बूस्ट करने का काम करेगा। यदि आपकी इम्यूनिटी पूरी प्रॉपर है तो आप देखेंगे कि जो छोटी-मोटी बीमारियां हैं वो तो आपको छू भी नहीं पाएंगी। और यही इम्यूनिटी ऐसी होती है जो हमारे शरीर को शक्ति प्रदान करती है, जिससे हम तमाम तरीके के रोगों से लड़ सकते हैं। तो दोस्तों ये तो था Sadabahar, देखने के लिए एक ऑर्नामेंटल प्लांट है जिसे हम ऐसा समझते हैं कि बस ये हमारे घर में लगा है, लेकिन अगर हम इसकी सही जानकारी रखते हैं तो तमाम रोगों को हम इसे आराम से दूर कर सकते हैं। मुझे उम्मीद है कि आप में से इनमें से कोई ना कोई नुस्खा आप भी इस्तेमाल करते होंगे। आप Sadabahar को किस तरीके से इस्तेमाल करते हैं कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई, आपके कोई ऐसे रिलेटिव है जिनके घर में Sadabahar भी लगा है और उसे ये परेशानी भी है, तो ये वीडियो उसके साथ शेयर करना ना भूलें। ऐसा ही कंटेंट लगातार देखने के लिए, जड़ी बूटी परिवार का हिस्सा बनने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।